Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, ब्लॉग की शुरुआत की है शाम के पाँच बजे से। तो अभी हम बनाएंगे खाना। तो सारी तैयारी कर ली है, सब्जी को काट छील लिया है। तो आज हम बनाएंगे तुरई की सब्ज़ी। ज़्यादा तुरई नहीं थी, बस थोड़ी तुरई थी, तो मैंने कहा चलो शाम के टाइम में ही बना लेते हैं। और इधर आरोही जो मैंने छिक्कल निकाले हैं तुरई के, वो बनाने के लिए ही निकाले थे, लेकिन अभी इतने टाइम मैंने नहीं बनाई थी, सुबह के टाइम बनाएंगे। तो मैंने कहा रख देते हैं, लेकिन आरोही ने तब तक सारे छिक्कल काट दिए थे और तब तक बुआ भी आ गई थी। तो काट काट तो शाम को ही काट कर रख लिए थे, और लेकिन हम बनाएंगे सुबह के टाइम। तो इतने टाइम के लिए इतनी ही सब्ज़ी काफ़ी थी, तो मैंने कहा चलो यही सब्ज़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पर तुरई की सब्ज़ी छौंक देते हैं और चावल नहीं बनाएंगे, बस रोटियाँ ही सेकेंगे। चावल इन दिनों में हमारे यहाँ बहुत कम बनते हैं, ज़्यादा रोटियाँ ही बनती हैं। तो यहाँ पर अच्छे से मैंने सारे मसाले भून लिए हैं और यहाँ पर खाना बनाते हुए बहुत अच्छा लगता है। और वैसे तो आज हम यहाँ पर पर्दा लगाने वाले थे, लेकिन जो हमारी मशीन है वो बिल्कुल पूरी तरह से ख़राब हो गई है। अब लग रहा है कि हाथ से ही पर्दा बनाना पड़ेगा। तो कल देखते हैं कि पर्दा बनाकर यहाँ पर लगा देंगे। आज तो फिर मैंने नहीं बनाया था, मैंने कहा कि मशीन से बनाएंगे और मशीन के सहारा से जो है ना कि पर्दा बनाना छूट गया था। तो यहाँ पर मैंने छौंक दी है तुरई की सब्ज़ी और थोड़ा सा पानी डालकर रख देते हैं पकने के लिए, तब तक हम आटा लगा लेंगे। और यहीं पर सभी लोग हैं, क्योंकि यहाँ पर इतने टाइम सभी लोग आ जाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। और तुरई की सब्ज़ी हमारी बन चुकी है, उसके बाद में आटा लगा लिया था, अब सेंकने लगे हैं रोटियां। और यहीं पर सभी के लिए खाना लगा देंगे, सभी लोग यहीं पर खा लेंगे। अभी यहाँ पर मैंने लाइट भी नहीं लगवा पाई है, क्योंकि अभी आरोही के पापा को टाइम नहीं है और दुकान से भी थोड़ी सी देरी में आते हैं, तो फिर शाम के टाइम में ये काम नहीं हो पाते हैं। और सुबह भी थोड़े से काम में लग जाते हैं, जो कि खेती के काम होते हैं। सुबह और शाम बहुत थोड़े बहुत खेती के काम दिखवा लेते हैं, तो उसके चक्कर में अभी मैंने यहाँ पर लाइट नहीं लगवा पाई है। तो यहाँ पर बस रोटियाँ सेंक लेते हैं और काफ़ी टाइम भी हो चुका है, अंधेरा हो गया है। तो अंधेरे में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, वैसे कोई दिक्कत नहीं होती है यहाँ पर खाना बनाने में, बस अभी यहाँ पर उजाला नहीं है, लाइट नहीं लगी है। और आज गर्मी भी बहुत ज़्यादा लग रही थी, तो आज मैंने पहन रखी थी मैक्सी और मैक्सी में थोड़ा सा आराम रहता है, इतना ज़्यादा साड़ी में आराम नहीं रहता है, लेकिन बस पहनते नहीं हैं। कुछ प्रॉब्लम की वजह से कुछ लोग कुछ कहने लगते हैं या फिर देखने लगते हैं तो कुछ अच्छा नहीं लगता है, अजीब सा लगता है। और इधर आप सभी से हम मिले हैं सुबह के टाइम, तो आप सभी को फिर से गुड मॉर्निंग। तो आज है दस मई और दिन है शुक्रवार का और बिल्कुल सुबह सुबह का समय है। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं पीछे वाले घर में। तो शाम के टाइम में बस chulhe ki Putai भी नहीं की थी, बस सभी चीज़ें ऐसे ही मैंने छोड़ दी थी। तो अभी करेंगे पुताई। और आग भी थी बहुत तेज़ यहाँ पर, अभी मैंने बरोसी भी नहीं रखी है, तो धीरे धीरे सभी सुविधाएं कर लेंगे। बरोसी एक रखी है यहीं पर, लेकिन उसमें थोड़ी सी मिट्टी लगानी है, तो जब मिट्टी उसमें लगा देंगे उसके बाद में अच्छे से यहाँ पर सेट कर देंगे। और यहाँ पर आज हमें करनी है चूल्हे की रिपेयरिंग, क्योंकि उस दिन मैंने चूल्हा तो यहाँ पर रख दिया था हमारी ननद जी ने, लेकिन अच्छे से अभी सेट नहीं हो पाया है। आप सभी ने शायद ध्यान दिया होगा, सुबह जब शाम के टाइम में खाना बनाया था तो थोड़ा सा जो है ना कि कढ़ाई हमारी जब रखी थी तो हिल रही थी, तो इसी वजह से मैंने कहा मिट्टी लगा देते हैं। और फिर ध्यान नहीं रहता है तो सुबह सुबह ही मैंने कहा पहले मिट्टी लगाएंगे, अच्छे से चूल्हा बनाएंगे, तब हमारा खाना और भी अच्छे से बनेगा। वैसे जब चूल्हा नहीं अच्छे से बनता है या फिर कहीं गलत जगह पर रखा होता है तो कभी-कभी <laughs> ऐसा होता है कि खाना बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं होता है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, पहले हम मिट्टी लगा देते हैं और जब तक हम खाना बनाएंगे तब तक अच्छे से चूल्हा हमारा सूख जाएगा, मिट्टी भी हमारी अच्छे से सूख जाएगी। और यहाँ पर इस साइड में थोड़ा सा खाले खाले में रखा है चूल्हा, तो मैंने नीचे से थोड़ी सी मिट्टी लगाई है और थोड़ी सी मिट्टी हम लगाएंगे ऊपर की साइड में और अंदर भी थोड़ी सी मिट्टी लगानी है। तो काफ़ी मैंने मिट्टी भिगो दी थी कि अच्छे से हर जगह पर लग जाए, तो मिट्टी मैंने पहले से ही भिगो कर रख दी थी। और यहाँ थोड़ा सा भूसा इसमें मिलाया है कि मिट्टी चटके ना, नहीं तो खाली कच्ची मिट्टी लगाओ तो चटक जाती है बहुत जल्दी से। तो अच्छे से मिट्टी लगा देंगे, उसके बाद में यहाँ पर कर देंगे पुताई। और बुआ के तो सारे काम यहाँ के हो चुके हैं, बस हमारे ही काम बाकी थे। तो हम जब आए तब मैंने यहाँ पर झाड़ू लगाई, उसके बाद में अभी राख भर कर रख दी है। तो इस टीपे में तब तक के लिए हम राख भर के रख देते हैं और बरोसी हम बहुत जल्दी से यहाँ पर सेट कर देंगे। तो काफ़ी टाइम हमें यहाँ पर लग गया था मिट्टी लगाने में, और chulhe ki Putai तो जल्दी से हो जाती, लेकिन मिट्टी लगाने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग गया था। और थोड़ी सी हम मिट्टी बचा कर रख लेंगे, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत और कढ़ाई इधर उधर होगी तो थोड़ी सी मिट्टी हम और लगा देंगे। तो बस थोड़ी सी मिट्टी मैंने यहाँ पर बचा कर रखी थी। और अभी घर की साफ़ सफाई बाकी है, तो वहाँ पर भी अभी साफ़ सफाई करनी है, क्योंकि पहले हम यहीं पर आ गए थे। मैंने कहा यहाँ पर पहले मिट्टी लगा देते हैं, तो जब तक हम खाना बनाने के लिए यहाँ पर आएंगे तब तक अच्छे से सूख जाएगी। और खाना अब हमारा यहीं पर बनेगा जब तक अच्छे से रसोई छत पर नहीं बन पाएगी।
तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। कई दीदियों ने हमारी कमेंट किया है कि यहाँ पर फट्टे लगे हैं, थोड़ा सा डर है यहाँ पर भी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि फट्टे वो जो लगे हैं वो काफ़ी दूरी पर हैं। तो वैसे तो हम लोग जब तक चूल्हा जलाते हैं तब तक यहीं पर रहते हैं और उसके बाद में जो भी आग होती है उसको हम पानी डालकर अच्छे से बुझा देते हैं, उसके बाद में ही यहाँ से जाते हैं। वैसे छत पर थोड़ा सा ज़्यादा डर था, लेकिन यहाँ पर इतना ज़्यादा डर नहीं है और यहाँ पर सभी लोग बराबर से रहते भी हैं, तो देखते रहते हैं कि आग इधर उधर ना हो। और छत पर हम लोग एक बार जब खाना बनाकर आ जाते थे नीचे, फिर जाना मुश्किल था। तो यहाँ पर बस मिट्टी लग चुकी है, अब यहाँ पर मैंने कर दी है पुताई और बस यहाँ का तो काम हो चुका है। अब घर की रह गई है साफ़ सफाई, उसके बाद में नहाएंगे और पूजा पाठ करेंगे, फिर जो हमारे काम हैं वो शुरू होंगे खाना बनाने के। और आज हम लोगों को थोड़े से गुलगुले भी बनाने हैं क्योंकि चैत का महीना तो निकल गया है, गुलगुले नहीं बन पाए थे और फसल ही इस साल थोड़ा सा लेट हुई है। अब जाके हमारे गेहूं अच्छे से बखारी में पड़ गए हैं और अच्छे से भूसा घास सभी चीज़ें पड़ चुकी हैं। तो अब बुआ ने कहा है कि गुलगुले बना लो। वैसे तो चैत के महीने में बनाए जाते हैं, लेकिन आज हम लोग बनाएंगे गुलगुले क्योंकि गुलगुले हमारे यहाँ ज़रूर बनाए जाते हैं। सभी लोग कहते हैं ना कि चैत के महीने में तो चिड़िया भी गुलगुला करके खाती हैं, तो हम लोग क्यों ना खाएं, तो ज़रूर ही बनाएंगे।
तो दोस्तों आज आरोही के पापा सुबह सुबह नाराज़ हो गए हैं और चाय भी लेकर नहीं गए हैं। दिखाते हैं आप सभी को, आरोही के पापा के पास चलते हैं। वहाँ है नए वाले कमरे में।
दो बिस्कुट। क्या बात है, तबीयत नहीं ठीक? हम्म? और इधर हमारा चाय नाश्ता हो चुका है। उसके बाद में हम गए थे आरोही के पापा के पास में, क्योंकि आरोही के पापा आज सुबह सुबह गुस्सा हो गए हैं और ये भी नहीं पता है कि किस बात को लेकर गुस्सा हुए हैं। तो वही हम पूछने के लिए गए थे कि क्या तबीयत नहीं ठीक है या कुछ और बात है। तो कुछ वो बोले ही नहीं थे, तो फिर हम चले आए थे, अपने काम में लग गए थे। तो इधर हमारी सब्जी शायद सब्जी बन चुकी है, हमारी ननद जी रोटियां बना रही हैं। तब तक मैंने कहा कि जो गुलगुले का आटा है वो लगा कर रख देते हैं तो अच्छे से हमारा आटा बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर बस मैंने चीनी घोल ली थी, पहले से ही घोल बनाकर तैयार कर लिया था और इसमें मिलाकर रख देंगे, अच्छे से आटे को फेंट कर रख देंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें मिलाया है सोडा, तो बहुत ही अच्छे से हमारे गुलगुले फूले थे, एकदम से फूले फूले और कुरकुरे बने थे। तो सभी को आज बहुत ज़्यादा गुलगुले पसंद आए थे।
और आप सभी ने देखा था कि कल हमारे यहाँ हमारी दीदी भी आई हैं, तो दो लोग और लोग बढ़ चुके हैं, दो सदस्य और हो चुके हैं। लेकिन अच्छा बहुत ज़्यादा लग रहा है क्योंकि दीदी के आने से खुशी बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पर दीदी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, सभी के साथ में बातें आतें करती हैं, तो थोड़ा सा मन सही हो जाता है। और वहाँ पर तो दीदी बिल्कुल भी उदास रहती हैं। और इधर आज मैंने बनाई है तुरई की बकली और थोड़ी सी बनाई है लौकी की सब्ज़ी। तो दो सब्जियाँ बनाई हैं, तो रोटियाँ हमारी सिक चुकी हैं। अब यहाँ पर हम लोग बनाएंगे गुलगुले। तो तेल मैंने डाल दिया है जितना हमको ज़रूरत है, और बुआ बनवाएंगी। वैसे तो हम और हमारी ननद जी सारे काम कर लेते हैं, लेकिन ये काम करने में थोड़ा सा ननद जी पीछे हैं। तो मैंने कहा बुआ से कि तुम बना दो आके, तो हम निकाल देंगे। वैसे तो हम भी बना लेते हैं, अकेले से बना लेते, लेकिन बुआ से खासकर आज बनवाए ही हैं कि बुआ ही बनाएंगी। और ननद जी ने भी बोल दिया कि हाँ अम्मा ही बनाएंगी आज। तो अम्मा बनाने के लिए बैठ गई हैं और हम निकाल रहे हैं। और यहाँ पर सभी लोग हैं, आरोही के पापा सभी लोग खाना खा रहे हैं। और आरोही आज गई थी स्कूल, उसके बाद में वापस आ गई थी, लगभग एक घंटे के बाद वापस आ गई थी क्योंकि आरोही की आज छुट्टी बता दी गई थी। तो अब आरोही की चार दिन छुट्टी है, शायद मंगलवार को स्कूल खुलेगा, तो तब तक आरोही घर पर ही रुकेगी। तो आरोही को भी मौके पर ही गुलगुले मिल गए थे गर्मा गर्म, आरोही को भी बहुत ज़्यादा पसंद आए थे। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से हमारे गुलगुले बन रहे हैं, एकदम से फूले फूले और कुरकुरे कुरकुरे से। और आप सभी भी आ जाइए खाने के लिए गुलगुले। और आप सभी के यहाँ इनको क्या बोला जाता है कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि हमारे यहाँ तो इनको गुलगुले ही बोला जाता है। और इधर हमारी ननद जी तब तक शायद चावल बीन रही हैं यहाँ पर, क्योंकि अभी थोड़े से चावल भी बनाने हैं। तो पहले से थोड़ी जल्दी थी तो हम लोगों ने चावल नहीं बनाए थे, मैंने कहा चलो बाद में बना लेंगे और कौर लेंगे कढ़ाई में ही चावल, तो अच्छे से हमारे सौंधे सौंधे से चावल लगेंगे। और यहाँ पर आरोही के पापा खाना खा रहे हैं और इधर साइड में पापा भी खाना खा रहे हैं, दीदी, दीदी की बिटिया। और एक तरफ गुलगुले बन रहे थे, एक तरफ सभी को दे भी दिए थे खाने के लिए कि सभी लोग गर्मा गर्म गुलगुले खा लो। गर्मा गर्म गुलगुले या कुछ भी चीज़ें हो बहुत ही अच्छी लगती हैं और स्वाद भी अच्छा लगता है। तो थोड़ी सी यहाँ पर हवा लगती है, ज़्यादा तेज़ नहीं लगती है। वैसे छत पर बहुत तेज़ लगती थी हवा, वहाँ पर तो उस दिन खाना बनाया था, इतनी ज़्यादा दिक्कत हो गई थी। और इधर आरोही के पापा को दे दिए हैं मैंने गुलगुले। वैसे तो ये ये सारी चीज़ें जो बनती हैं, कुछ गुलगुले या पिटौआ हुए, ये चीज़ें नहीं खाते हैं, लेकिन आज इनको भी बहुत ज़्यादा ये पसंद आए थे। तो यहाँ पर इस तरीके के मैंने एकदम से बिल्कुल लाल लाल भुने हैं कुरकुरे से गुलगुले, और बस बन चुके हैं। और यहाँ पर थोड़े से गुलगुले दो चार मैंने डाल दिए थे पशु पक्षियों के लिए, पक्षियों के लिए। तो बंदर अंदर आ जाते हैं कभी-कभी और चिड़िया भी आ जाती हैं तो खा लेंगी, अच्छा लगता है।
और इधर आरोही आ चुकी है, आप सभी को दिखाते हैं, आरोही आ चुकी है, इसकी छुट्टी हो गई है। और आज इस, इसने पूरा दिन बहुत ज़्यादा शैतानियाँ की थी। और खाना हमारा बन चुका था, सभी ने खा भी लिया था और काम भी हमारे हो चुके हैं घर के। उसके बाद में हम लोग आ चुके हैं गोबर लगाने के लिए, क्योंकि आज भी गोबर लगाने के लिए इकट्ठा हो गया था, ढेर सारा गोबर इकट्ठा है। उस दिन से आज थोड़ा सा ज़्यादा है, तो बस हम सभी लोग लग चुके हैं गोबर लगाने में। और कई दीदियों ने हमारी जो कमेंट किए हैं उनके आज हम जवाब भी देंगे। तो एक हमारी दीदी जी ने कमेंट किया है, आपको मैंने सपने में देखा है, आपसे मिलकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई। तो जी दीदी, आप खुद आकर हमसे मिलो आके, तो हमें भी बहुत ज़्यादा खुशी होगी। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है कि Shabnam बेटा जो ये कोना है ये आपने क्यों छोड़ दिया, इसमें भी लिपाई कर दो, जो कि रसोई के पास में जो मैंने पीछे वाली रसोई बनाई है, तो इस जगह पर भी आप कंडा लकड़ी रख देंगी तो अच्छा रहेगा। तो जी दीदी, और उन दीदी ने यह, यह भी कमेंट किया है कि आपको रोज़ रोज़ आगे <laughs> या जैसे छत पर खाना बनाने में दिक्कत दिक्कत होती है, तो आप ऐसा कीजिए छत पर टीन डलवा लीजिए तो आपको आराम हो जाएगी, और एक तरफ से दीवार बनवा लीजिए। तो जी दीदी यही सोच रहे हैं, लेकिन अभी कुछ और काम में लगे हैं, तो बहुत जल्दी से रसोई ज़रूर बनवाएंगे क्योंकि दिक्कत हो रही है। और एक हमारी दीदी जी ने कमेंट किया है कि दीदी जी आपका ब्लॉग बहुत अच्छा लगता है, एक बार आप अपने घर का पूरे, पूरा होम टूर करवाइए। तो जी दीदी ज़रूर पूरा होम टूर करवाएंगे।
मिर्चा लगे हैं रोज। तो जल्दी कहाँ चले हैं? और घर चले हैं।
और एक हमारी दीदी जी हैं, उनकी बेटी का नाम है मानवी, तो वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं। और एक हमारी दीदी हैं, उन्होंने कमेंट किया था कि आपकी बुआ घूंघट किसको इतना करती हैं, हमेशा सर ढककर ही रखती हैं। तो जी दीदी, ऐसा ही गांव में नियम होता है कि चाहे बुजुर्ग लोग हों या फिर नए लोग हों, सभी लोग घूंघट ढ-, घूंघट डाल कर ही रखते हैं। तो हम लोग भी इसी वजह से पूरा दिन सर पर पल्लू रखते हैं। अगर हमारी सासू माँ का ही पल्लू नहीं हटता है तो हम लोगों का कैसे पल्लू हट जाए। कई दीदियों ने हमारी कई बार कमेंट भी किया था कि इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है तो आप इन दिनों में पल्लू हटा लिया करो, लेकिन नहीं, हम लोग हटाते हैं, कभी-कभी हटा लेते हैं जब कोई नहीं घर पर होता है। जब कोई ना कोई बना रहता है तो हम लोग नहीं हटाते हैं।
और इधर हमारा गोबर लग चुका था तो काफ़ी गोबर था, आप सभी को मैंने दिखाया था। और उसके बाद में हाथ मुंह हम लोगों ने वहीं पर बगिया में ही धुल लिए थे। और फिर हम लोग आ चुके हैं घर पर और दोपहरी का समय है और इधर हम बैठ गए हैं पर्दा बनाने के लिए, क्योंकि मशीन तो हमारी बिल्कुल भी चल नहीं रही है। तो आज मैंने कहा हाथ से ही पर्दा बना लेते हैं और लगा देते हैं। और अगर हम मशीन का सहारा देखेंगे तो हम पर्दा नहीं बना पाएंगे, तो आज मैंने कहा कि चलो हाथ से ही बना देते हैं। तो यहाँ पर हम फिर हाथ से पर्दा बनाने लगे थे और पर्दा बनकर हमारा तैयार हो गया है। काफ़ी टाइम लग गया था क्योंकि मशीन से वही दो चार मिनट लगते और हाथ से लगभग एक आ, आधा घंटा तो लग ही गया था। और यहाँ के लिए मैंने अभी पर्दा बनाया है जो कि ये नाद बनी है, यहाँ पर थोड़ा सा सामान रखा है, तो वही सामान को ढकने के लिए मैंने बनाया है कि अच्छे से ढक जाए तो यहाँ के कुछ भी चीज़ें दिखाई नहीं देगी और लुक भी थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा रसोई का। तो मैंने डाल दिया है पर्दा और अच्छे से बांध देंगे तो जो भी चीज़ें हैं वो ढक जाएंगी, सामने से बिल्कुल दिखाई नहीं देगी। और अभी यहाँ की साफ़ सफाई मैंने सारी की है, क्योंकि साफ़ सफाई सुबह के टाइम भी की थी, हवा की वजह से थोड़ा बहुत कूड़ा यहाँ पर इकट्ठा हो गया था। तो इधर हमारा लग गया है पर्दा और धीरे धीरे हम सभी पर्दे यहाँ के बना लेंगे। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते। अपना।